Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Sudesh अपनी जिंदगी में बहुत खुश था। वजह भी थी, नौ साल से उसने शराब छोड़ रखी थी। एक समय उसकी परिस्थिति ऐसी थी कि वो शराब के बिना रह ही नहीं पाता था। मतलब एक तरफ से समझा जाए तो वह सुबह उठ के कुल्ला भी शराब से ही करता था। लेकिन आज नौ साल रिकवरी में रहने के बाद वो खुश था। अब उसकी शादी हो चुकी थी, उसका परिवार था, उसका एक बेटा भी था। जिंदगी एकदम मस्त चल रही थी उसकी, सब कुछ ठीक था। अचानक एक दिन बचपन का दोस्त जो उसके साथ ही स्कूल में पढ़ा करता था, संजय का फोन आता है। संजय उससे कहता है, अरे सुदेश कैसा है? मैं तो बढ़िया हूं संजय, तू क्या कर रहा है? संजय बोला, मैंने अपनी एक गाड़ी की एजेंसी खोल ली है और आज मेरी एजेंसी की चौथी सालगिरह है, तो अपने सारे तमाम पुराने दोस्तों को ढूंढकर मैं एक पूल पार्टी दे रहा हूं अपने फार्म हाउस पे। यह सुनकर सुदेश बोला, तूने अपनी फार्म हाउस भी ले ली? बस समझ ले तकदीर ने सहारा दे दिया। सुदेश बोला, ठीक है मैं देखता हूं। तो संजय बोला, देखता हूं नहीं, तुझे आना ही है, अपनी बहुत पुरानी दोस्ती है। संजय बोला, लेकिन यार तुम लोग तो वहां पे शराब वराब चलाओगे और मैंने तो। उसकी इतनी बात सुनते ही संजय बोला, अरे तू तो सबसे ज़्यादा पीने वाला था, तू तो स्कूल से ही नंबर वन था हमारे बीच में, जबकि हम नहीं पिया करते थे। हाँ संजय बोला, बात सही है, लेकिन उसके बाद काफ़ी चीज़ें मैंने खोई और एक समय इस कदर अकेला पड़ गया कि मुझे समझ में आया कि मेरी तबाही से बचने का एक ही रास्ता है कि मैं इस शराब से अलग हट जाऊं। क्योंकि तू मेरे बचपन का दोस्त है, इसलिए तुझे बताने में कोई परेशानी नहीं है कि तीन तीन बार मैंने सेंटर काटा है और उसके बाद अब जाके मैं पिछले नौ साल से एक बूंद नहीं छुआ हूं। संजय बोला, कोई परेशानी नहीं, यहां कोई तुझे मजबूर नहीं करेगा, तू सिर्फ आ जा, तू हमारे साथ कोई कोल्ड ड्रिंक पी लेना और फिर जब तेरे को लगे कि तुझे जाना है तो तू चले जाना, पर कम से कम एक बार आ जाना। सुदेश बैठ के सोचने लगा, क्या करें, क्यों ना एक बार अपनी पत्नी से परामर्श कर लिया जाए। फिर उसे लगा कि पत्नी से पूछूंगा और जैसे ही उसको पता लगेगा कि वहां शराब भी चलेगी, वो तो फौरन इनकार कर देगी। अब क्या करना चाहिए? फिर उसने अपनी फोन की तरफ देखा, स्पॉन्सर की याद आई। उसने सोचा एक बार अपने स्पॉन्सर से मशवरा कर लेता हूं, वो नाराज नहीं होगा, वो मुझे सही मशवरा देगा। उसकी उंगलियां फोन के डायल तक पहुंची थी कि अचानक उसको एक ख्याल आया।
नौ साल हो गए मुझे बिना पिए। अब तो पीने की इच्छा भी नहीं होती है। खुश हूँ अपने परिवार के साथ, अपने बीवी बच्चों के साथ। एक काम करता हूँ, अपने स्पॉन्सर को सरप्राइज दूँगा। पार्टी में जाऊँगा, शराब भी नहीं पीऊँगा और फिर अपने स्पॉन्सर से शेयरिंग कर लूँगा कि ठीक है, देखो मैं अब पूरी तरह अपने आप को कंट्रोल कर सकता हूँ। महफिल में भी गया, लेकिन मैंने जहर को हाथ तक नहीं लगाया। ये सोचकर शाम को टाल बहाना करके तैयार होके वो फार्म हाउस पहुँच गया। जाहिर सी बात है, काफ़ी लोग थे। फार्म हाउस पार्टी, बहुत बड़ी पार्टी तरह तरह के लोग, और देख के लगता था काफ़ी अच्छी हालात में रहने वाले लोग होंगे। अच्छे कपड़े, महँगे जूते, गले में हार, हाथ में ब्रेसलेट, हर कोई ऐसा ही नजर आ रहा था उसको। संजय ने पुकारा, अरे सुदेश इधर आ। सुदेश गया तो अब वहाँ पे और चार दोस्त भी मिल गए जो एक ही क्लास में पढ़ते थे। चारों के चारों वहाँ एक टेबल पे बैठ गए स्विमिंग पूल के बगल में, और स्कूल की बातें होने लगी। गणित के मास्टर जी जिनके डंडे से सबको डर लगता था, केमिस्ट्री के गंजे सर जो सर पे टोपी पहनते थे और एक बार पिकनिक जाते समय उनकी सर की टोपी खिड़की से निकल गई थी, जोर जोर से हँसी के ठहाके चल रहे थे। सुदेश का मन खुशी से विभोर हो उठा और उसने सोचा, सही फैसला किया, मैं अपने दोस्तों के बीच में आ गया। बाकी खुशियाँ तो मुझे सब मिली, बस शायद यही बाकी था। उसके दोस्त धीरे धीरे पी रहे थे, एक एक करके छोटा छोटा सिप लेके वो आराम से बैठ के। उसको अचानक से ध्यान आया कि स्कूल का जो बायोलॉजी टीचर था उसका एक बार स्कूटर एक्सीडेंट हो गया था। तब सारे लड़के भागते हुए गए थे, सब इस आलोचना में लग गए कि किसने क्या किया। उनमें से दो लड़कों ने सुदेश की बड़ी तारीफ की, उस टाइम तूने जो मेहनत की सुदेश, वो बायोलॉजी टीचर तो सर आज तक नहीं भूले होंगे। सुदेश ने कहा, मैंने क्या किया, जो मुझे करना था मैंने वही किया। अचानक सुदेश के कान के पीछे एक आवाज़ आई, ड्रिंक सर। सुदेश उनके साथ बात करते करते इतना विभोर हो गया था कि उसे खुद समझ में नहीं आया कब उसके हाथ में जाम आ गया। और बात करते करते उसने जाम की दो चुस्की ले ली और बड़े नॉर्मल तरीके से बात कर रहा था कि अचानक उसे एक झटका लगा। उसने अपने दोस्तों से कहा, मैं अभी आता हूँ। बोलकर वो फार्म हाउस के अंदर की तरफ चला गया। अंदर फार्म हाउस के बैठक खाने में कुछ देर अपना सर पकड़ के बैठा रहा। उसके अंदर सेल्फ गिल्ट शुरू हो चुकी थी, आत्मगलानी। अब उसके पास दो ही रास्ते थे, इस आत्मगलानी को छुपाने के लिए अब वो फिर से पिए, और दूसरा रास्ता स्पॉन्सर को फोन करना।
अंदर से उसका दिल उसको धिक्कार रहा था कि सुदेश, ये तूने क्या कर लिया। समय ना गंवाते हुए सुदेश ने तुरंत अपने स्पॉन्सर को फोन लगाया। बोला, सर मैं सुदेश बोल रहा हूं। स्पॉन्सर बड़े प्रेम से बोला, हाँ सुदेश, कैसे हो? सुदेश का स्वर तब तक रुआंसा हो चुका था और वो बोला, सर मैं फंस गया सर, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। उसके स्पॉन्सर ने पूछा, अभी कहाँ हो तुम? सर अभी मैं एक फार्म हाउस में हूँ, यहाँ पे एक पूल पार्टी चल रही थी और मैंने गलती से दो चुस्की शराब की मार ली, अब मुझसे रहा नहीं जा रहा। स्पॉन्सर बोला, अरे कोई बात नहीं, परेशान मत हो, लेकिन फिलहाल अपने घर चला जा, जाकर अपनी पत्नी से खुलकर पूरी बात बता दे, साफ सुथरा कहना कि ये मुझसे गलती हो गई और उसके बाद कल आके मुझसे मिल ले। गलती इंसान से होती है। अब ये गलती क्यों हुई यह मैं तुझे कल बताऊंगा। अपने स्पॉन्सर का शुक्रिया अदा करते हुए सुदेश उठा और सीधा घर चला गया।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.